Hello friends, welcome to my channel. मैं हूँ प्रतिभा। आज हम मिलकर बनाएंगे हरे धनिया की बहुत ही टेस्टी चटपटी chutney, जिसे आप समोसों के साथ, चाट या पकौड़ों के साथ खाएं या दही बड़े के साथ खाएं, आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। Hare Dhaniya Ki Chatni बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो मुट्ठी के जितना ताज़ा हरा धनिया लिया हुआ है। आप देख सकते हैं ये एकदम ताज़ा धनिया है और इसे हमने दो से तीन बार पानी से अच्छे से धो लिया था और एक छलनी में रख दिया हुआ था, जिससे कि इसका जो अतिरिक्त पानी था वो सूख गया है। अब हमने यहाँ पर एक मिक्सर जार लिया हुआ है। तो जो धनिया है उसे हम ऐसे ही जार में नहीं डालेंगे, पहले हम इसे ऐसे मोटा मोटा काट लेंगे। काटने से क्या होता है कि धनिया के जो रेसे होते हैं वो chutney में नहीं आते हैं और अच्छे से ग्राइंड भी हो जाती है। तो इसलिए ऐसे रफली चॉप कर लीजिए। अगर हम बिना चॉप किए बनाते हैं तो कभी-कभी जो धनिया के रेसे होते हैं वो मुंह में आते हैं, क्योंकि वो अच्छे से ग्राइंड नहीं हो पाते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने धनिया को ऐसे चॉप कर लिया हुआ है। यहाँ पर मैंने चार से पाँच हरी मिर्चें ली हुई हैं, जिनका ये डंठल है वो हटा देंगे ऐसे और ये डाल देंगे। तीखा आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, बट Hare Dhaniya Ki Chatni बना रहे हैं तो थोड़ी सी तीखी और चटपटी ही अच्छी लगती है। ये देखिए मिर्चों को हमने ऐसे तोड़ के डाला हुआ है। पाँच से छः कलियाँ लहसुन ली हुई है मैंने, वो डाल देंगे। लहसुन का फ्लेवर भी इस chutney में काफ़ी अच्छा लगता है। आधा इंच अदरक का टुकड़ा है जिसे हमने छील लिया हुआ है। इसके बाद ऐसे मोटा मोटा काट देंगे और इसमें डाल देंगे। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। यहाँ पर दो चम्मच के जितना मैंने आलू भुजिया लिया हुआ है। आप बेसन की सेव ले सकते हैं या बूंदी ले सकते हैं, इससे हमारी chutney को बहुत अच्छी बाइंडिंग मिलती है। और आधा हम नींबू का रस डाल देंगे। देखिए मैंने इसमें आधा नींबू का रस डाला हुआ है। ज़्यादा खट्टा पसंद करते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा डालिएगा। आधा चम्मच हम जीरा डालेंगे और लगभग दो बड़े चम्मच के जितना हम इसमें पानी डाल करके इसे अच्छे से ग्राइंड करेंगे। तो ज़रूरत के अकॉर्डिंग आप इसमें पानी डाल सकते हैं और एकदम फाइन chutney पीस के तैयार करना है। जो हमने इसमें आलू भुजिया डाली हुई है, इससे chutney का टेस्ट तो बहुत अच्छा आएगा ही, साथ ही ये बहुत ही गाढ़ी गाढ़ी सी बनती है, इसका टेक्सचर बहुत अच्छा आता है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने chutney को अच्छे से ग्राइंड कर लिया हुआ है और आप देख सकते हैं इसका जो कलर है वो भी बहुत अच्छा है और इसकी थिकनेस भी बिल्कुल परफेक्ट है। अगर आप तुरंत के लिए थोड़ी सी पतली chutney बनाना चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा पानी और डाल सकते हैं। ये देखिए हमारी कितनी बढ़िया एकदम थिक Hare Dhaniya Ki Chatni बनके तैयार है। एक बार आप इस तरीके से dhaniya ki chutney ज़रूर बनाइएगा। इस chutney को आप पकौड़ों के साथ खाएं, समोसों के साथ खाएं या किसी भी स्नैक्स के साथ खाएं, आपको बहुत पसंद आएगी। तो dhaniya ki chutney को हम ऐसे एक बाउल में निकाल लेंगे और इस chutney को आप फ्रिज में रख के एक हफ्ते तक store भी कर सकते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही टेस्टी हरे धनिया की एकदम गाढ़ी सी चटपटी chutney बनके तैयार है। recipe अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।